डेरा सच्चा सौदा प्रमुख गुरमीत राम रहीम को एक और पैरोल मिली है। वो इस बार इक्कीस दिन के लिए रिहा हुए हैं। जानकारी के मुताबिक डेरा प्रमुख को अब तक कुल छह बार जेल से पैरोल मिली। गुरमीत राम रहीम बलात्कार के एक मामले में दोषी है। इससे पहले जुलाई में हरियाणा सरकार ने डेरा सच्चा सौदा प्रमुख को तीस दिनों की पैरोल दी थी। उससे पहले डेरा प्रमुख को चालीस दिन की पैरोल मिली थी। अब जान लेते हैं कि राम रहीम पर कौन से मामले दर्ज हैं और किस मामले में वो अंदर है। दरअसल दो हज़ार दो में अपने मैनेजर की हत्या के लिए आजीवन कारावास की सजा काट रहा राम रहीम दो हज़ार सत्रह में दो महिलाओं के बलात्कार के लिए भी दोषी ठहराया गया और दो हज़ार सत्रह से हरियाणा के सुनारिया जेल में बंद है। राम रहीम के पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश में बड़ी संख्या में फॉलोअर हैं जो उसे भगवान मानते हैं। उसे अब तक छह बार जेल से पैरोल मिली है, जिसमें बीमार मां से मिलने के लिए पैरोल भी शामिल है। राम रहीम को दो महिलाओं से बलात्कार के आरोप में अगस्त दो हज़ार सत्रह में बीस साल जेल की सजा सुनाई गई थी। जनवरी दो हज़ार उन्नीस में पंचकूला की एक विशेष सी बी आई अदालत ने सोलह साल पहले पत्रकार रामचंद्र छत्रपति की हत्या के लिए राम रहीम और तीन अन्य को आजीवन कारावास की सजा सुनाई थी। पच्चीस अगस्त दो हज़ार सत्रह को उसकी सजा के कारण पंचकूला और सिरसा में हिंसा हुई, जिसमें इकतालीस लोग मारे गए और दो सौ साठ से अधिक घायल हो गए। अब जान लेते हैं कि राम रहीम कब कब जेल से बाहर आया। बीस अक्टूबर दो हज़ार बीस मां से मिलने के लिए एक दिन की पैरोल मिली। फिर बारह मई दो हज़ार इक्कीस को ब्लड प्रेशर और बेचैनी की शिकायत पर पी जी आई में जांच के लिए लाया गया। सत्रह मई दो हज़ार इक्कीस मां से मिलने के लिए एक दिन की पैरोल दी गई। पुलिस सुरक्षा में उसे गुरुग्राम ले जाया गया। तीन जून दो हज़ार इक्कीस पेट में दर्द की शिकायत पर पी जी आई लाया गया। आठ जून दो हज़ार इक्कीस स्वास्थ्य जांच के लिए गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल ले जाया गया। तेरह जुलाई दो हज़ार इक्कीस जांच के लिए एम्स ले जाया गया। वापसी में दो महिलाओं से कथित मुलाकात की जांच की जा रही है। फरवरी दो हज़ार बाईस इक्कीस दिन की पैरोल मिली। जून दो हज़ार बाईस तीस दिन की पैरोल मिली। अक्टूबर दो हज़ार बाईस चालीस दिन की पैरोल मिली। इक्कीस जनवरी दो हज़ार तेईस चालीस दिन की पैरोल मिली। फिर अंत में बीस जुलाई दो हज़ार तेईस तीस दिन के पैरोल मिली। और आज फिर राम रहीम को इक्कीस दिन की पैरोल मिली है। Video desk Amar Ujala dot com.
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमर उजाला, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एच डी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। अमर उजाला, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।